छत्तीसगढ़ के रायगढ़ लोकसभा क्षेत्र के कुनकुरी के मतदान केंद्र में मैं मौजूद हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं कि पुरुषों के साथ जो है महिलाओं की भी लंबी कतारें लगी हुई है। खासतौर पे मुस्लिम महिलाएं मतदान करने के लिए सुबह से यहाँ पर पहुंची हुई हैं। हम उनसे ही जानने की कोशिश करते हैं कि इस बार के आम चुनाव में क्या मुद्दे हैं। आप आप बताइए कि किन मुद्दों को ध्यान में रख के इस बार मतदान करेंगे?
महंगाई जैसे बेरोज़गारी, शिक्षा और ये।
अच्छा, आप भी यहाँ पर पहुँचे हुए हैं, आप बताइए कि किन मुद्दों को ध्यान में रहकर रखकर इस बार जो है आप मतदान करने के लिए पहुँचे हुए हैं यहाँ पे?
जो भी बेसिक मुद्दा शुरू से रहा है देश में, हमेशा सरकार बदलती है या तो बेरोज़गारी और जो भी दूसरे जो मसले हैं उसको देखते हुए, उसी को देख के हम लोग भी देने आए हैं।
अच्छा, देखिए ये मुस्लिम महिला है, अपने छोटे बच्चे को लेकर यहाँ पे सुबह से पहुँची हुई हैं मतदान करने के लिए। इनको दिखाइए होरीलाल, ये यहाँ पे मतदान करने के लिए पहुँची हुई है। क्या मुद्दा है इस बार के चुनाव में?
क्या बोले? बेरोज़गारी है, रोज़गारी मिलना चाहिए।
रोजगार, रोजगार बड़ा मुद्दा है इस बार के चुनाव में। आप आप पहुंची हुई हैं, किन मुद्दों को ध्यान में रख?
महँगाई को लेकर के।
अच्छा, देखिए अलग अलग मुद्दे हैं इस चुनाव में, लोग पहुंचे हुए हैं, बात करते हैं। दादा यहाँ पर पहुंचे हुए, क्या मुद्दा है इस बार के चुनाव में?
बस चाह रहे हैं भाई हमारे मुल्क में अमन चैन सुकून आफियत हो जाए बस।
अच्छा, और इसके अलावा जो है आप जो लोगों के पास आ जा रहे होंगे उनसे क्या लग रहा है कि इस बार के आम चुनाव में क्या मुद्दा है?
जी हाँ। हाँ, मुद्दा यही है कि भाई बेरोज़गारी ख़त्म हो जाए, गरीबी ख़त्म हो जाए, बस यही चाहा जा रहा है।
और देश में अमन चैन रहे।
हाँ, अमन चैन रहना चाहिए।
आप आप बताइए किन मुद्दों को लेके जो है आप यहाँ पर पहुंचे हुए हैं?
विकास विकास सबसे बड़ा मुद्दा है।
विकास का मुद्दा।
हमारा देश विकास विकास करे सभी क्षेत्रों में, चाहे वो एजुकेशन हो, चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर हो, या हर मामले में हमारा देश डेवलप करे, विश्व गुरु बने।
आप आप पहुंचे हुए, क्या मुद्दा है इस बार के चुनाव में?
जी जी। <clears throat> ये संविधान का एक सिस्टम है, हमें वोट देने का अधिकार है, हम अपने अधिकार का पालन करने आए हैं। और देश में बहुत सारी समस्याएं हैं, बेरोज़गारी है, महंगाई है और भी सारी बुनियादी समस्याएं हैं, उन सबको दूर करने के लिए जो है हम आए हैं अपने केंद्र में सरकार को बनाने के लिए, है ना।
आप आप बताइए क्या मुद्दा है इस बार के चुनाव में यहाँ पर पहुंचे हुए हैं?
यहाँ पर हम तबरेज़ अंसारी।
क्या नाम लिखते हैं आप अपना? अच्छा, तो क्या मुद्दा है इस बार?
बेरोज़गारी, महंगाई और भेदभाव जो हो रहा है वो सब के नहीं होना चाहिए और अमन सम्मान रहना चाहिए।
नहीं होना चाहिए, देश में अमन चैन बना रहना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
आप पहुंचे हुए हैं यहाँ पर मतदान करने के लिए, क्या मुद्दे हैं?
डेवलपमेंट मेन मुद्दा वही है, क्योंकि डेवलपमेंट में अभी भी काफ़ी पीछे हैं, तो वही मेन मुद्दा है मेरे ख्याल से।
तो देख सकते हैं यहाँ पर आ, मतदाता पहुंचे हुए हैं मतदान करने के लिए, उनके अलग अलग मुद्दे हैं। बताइए चाचा, क्या मुद्दा है चुनाव में?
बे <clears throat> बेरोज़गारी है और क्या है।
बेरोजगारी।
हाँ।
आप बताइए क्या मुद्दा है इस बार के चुनाव में?
हाँ, बेरोज़गारी चल रहा है।
देखिए यहाँ पर लोग पहुंचे हुए हैं, इनके अलग अलग मुद्दे हैं और कुछ लोग कह रहे हैं कि देश में जो है अमन चैन रहना चाहिए, जो मुस्लिम समाज के लोग हैं। इसके अलावा जो है कुछ लोग कह रहे हैं कि जो बेरोजगारी है, महंगाई है, वो बड़ा मुद्दा है। कुछ और लोग हैं, हम उनसे भी बात करने की कोशिश करते हैं। क्या मुद्दा है इस बार के चुनाव में? आप महिला हैं, बताइए।
हाँ, ठीक है, अच्छा है, सब माहौल, सब जागरूक हैं और सब तैयार है वोट देने के लिए और हमारे बच्चे भी।
आपने मतदान कर लिया?
हाँ, हमने कर लिया।
क्या मुद्दा था ध्यान में?
अ, जैसा कि माहौल है उस हिसाब से है और देश को आगे बढ़ाने के लिए।
देश को आगे बढ़ाना कह रहे हैं। कुछ लोग हैं जो फर्स्ट टाइम वोटर है मुझे लग रहा है। आप बताइए, पहली बार मतदान करने के लिए आई हैं?
हाँ, पहली बार है।
आप युवा हैं, क्या मुद्दे हैं इस बार?
हमारा तो यही मुद्दा है कि डेवलपमेंट हो, अच्छा विकास हो छत्तीसगढ़ का और पूरे देश का, तो यही मुद्दा हम लोग का है।
देश का विकास होना चाहिए मुद्दा। आपका क्या मुद्दा है?
वही डेवलपमेंट ही है सबका। लड़कियों की सेफ्टी के लिए, एजुकेशन के लिए जो आज मोदी जी बहुत अच्छे अच्छे डेवलपमेंट्स कर रहे हैं और जो भी नए प्रोजेक्ट्स आए हैं, सिक्योरिटी पे जो ध्यान दे रहे हैं एजुकेशन में और ग्राउंड लेवल पे जो लोकल्स पे ध्यान दे रहे हैं, वो चीज़ काफ़ी प्रभावित करता है और अच्छी अच्छी चल रही है ये सब।
तो बिल्कुल देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है, जो ये रायगढ़ लोकसभा क्षेत्र है, ये खास तौर पे मुख्यमंत्री का इलाका आता है और यहाँ पर जो है जो मतदान करने के लिए मतदाता पहुँचे हैं, उनके अलग-अलग मुद्दे हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि बेरोजगारी और महंगाई जैसे मुद्दे जो है इस इलाके में हावी हैं, उन पर सरकार को ध्यान देना चाहिए, नेताओं को ध्यान देना चाहिए। इसके अलावा जो है यहाँ पर जो यूथ पहुँचे हुए हैं, इसके अलावा दूसरे वोटर्स पहुँचे हुए हैं, वो कह रहे हैं कि देश में अमन शांति बने रहना चाहिए, साथ ही जो है देश का विकास होना चाहिए। और युवा कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं एक सशक्त भारत और एक सशक्त देश बनना चाहिए। ऐसे तमाम मुद्दों को लेकर यहाँ पर जो है मतदाता मतदान करने के लिए पहुँचे हुए हैं। कैमरा पर्सन होरीलाल के साथ जयप्रकाश त्रिपाठी, एबीपी न्यूज़, रायगढ़।